हेलो एवरीवन आज अपन पढ़ेंगे एनेमिलिया प्लांटी अपना हो चुका था जिसको फाइफ ग्रूपस में डिवाइड किया गया था फिर इसकी हिरार्की भी वह भी थी देखो प्लांटी में अपने थैलोफाइटा ब्रायोफाइटा यह थे प्लांटी था ना आज अपन पढ़ेंगे एनेमिलिया एनेमिलिया देखो क्या होता है थीज आर और्गिनिजम्स फिच आर युकेरियोटिक मल्टी सेलूलर एंड हेटरोटोपी प्लांटी में अपन पढ़के थे पिटा जिसमें प्रोकेरियोटिक भी थे जो सबसे पहले प्लॉटिस्टा थ सौरीन वह था थेलोफाइटा था था तो इसमें युकेरियोटिक मतलब जिनके अंदर वैल डावलाप न्यूक्लियस होता है सेल और्गेनल से वह परजेंट होते हैं मल्टी सेलूलर होते हैं एक से ज्यादा सेल में होती है हेटरोटोपिक होते हैं एनिमल्स जो है वह अपन लिएर सेल्स डू नौट है व सेलवॉल्स और इनकी जो सेल्स होती हैं उनके अंदर सेल वोल्बही होती है एनिमल्स के अंदर सेल मेंब्रेन होती है most animals are mobile मतलब क्या करने वाले होते है most जो animals होते है mostly जो animals होते है वो क्या होते है mobile मतलब move करने वाले होते है गती करने वाले चलने कितने वाले they are further classified based on the extent and type of the body design differentiation form आप इनको जो इनकी body structure है जो differentiation है उसके base पे उनका आगे classify किया गया है पहला है porifera first क्या है porifera porifera जो है इसके बारे मतलब आगे classify किया गया है पहला है porifera उसके बाद है कहां गए इहला है porifera दूसरा है silentrita उसके बाद थर्ड है platyhelminthes platyhelminthes के बाद में है anelida platyhelminthes के बाद इधर है nimetoda nimetoda के बाद anelida anelida के बाद है arthropoda arthropoda के बाद आजाएगा mollusca और उसके बाद आजाएगा eight है echinodermita और ninth है pieces उसके बाद sorry vertebrates आ जाएगे उनको non vertebrates थे उनको non IAC में कर दिया है इन्होंने वर्ना non condita और condita अलग-अलग होई है तो ये इसमें दिया गए vertebrates vertebrates में देखो pieces है उसके बाद second first pieces second है amphibia third है reptilia fourth है avies और fifth है mammalia ये इसमें इसको फिर उसके बाद में animals का classification दिखाए गया है फिर इन्होंन क्लेचर है और ये अपना chapter फिर complete होईगा दौट आपी घटने vertebrates और non vertebrates ठीक है तो अभी आज आपन study करेंगे animalia animalia में अपनम स्टार्ट कर रहे थे porifera पहला है porifera ठीक है ये है porifera the word means organism with balls इस word से मतलब अब porifera means porifera मतलब क्या होता है pores pores होते हैं न pores pores मतलब organism with holes word से ही पता चल रहा है शब्द से ही पता चल रहा है कि ऐसे organism जिस पे holes हो these are non motile animals ये जो animals होते हैं non motile होते हैं means ये move नहीं करते हैं attached to some solid support और कुछ भी solid support होता है उसके साथ में ये attach होते हैं solid support के साथ में जुडे रहते हैं there are holes और pores all over the body और इनकी पूरी body पे holes होते है या pore होते हैं वो होते है these lead to a canal system और ये क्या बनाते हैं canal system that helps in circulating water throughout the body to bring in food and oxygen जो की help in circulating water water को circulate करते हैं throughout the body पूरी body में to bring in food and oxygen oxygen को ले जाने के लिए और oxygen को ले जाने के लिए और oxygen को ले जाने के लिए these animals are covered with a hard outside layer और skeleton ये जो animals हैं ये covered रहते हैं hard outside layer बहार की जो layer होती है hard उससे या फिर skeleton से ये covered रहते हैं the body design involves very minimal differentiation and division into tissues जो body design है उसमें बहुत ही कम differentiation होता है और tissues हैं वो भी बहुत कम बिला उनका भी division बहुत कम होता है इसको याद रखना है कि इनको क्या बोला जाता है commonly called sponges sponge होते हैं ये ठीक है इनको sponge बोलते है and are manly found in marine habitats marine habitat मतलब marine में समुद्री जो होता है जलूस में बलते है some examples are showing figure 7.12 यह देखो इसमें दे रखे हैं इतो यूपलेक्टेलिया साइकॉन स्पॉंजिला तो देखो पौरी फेरा है इसमें कौन से animals आएंगे पहले तो नाम से ही पता चल रहा है ऐसे organism जिस पे holes होते हैं ये non motile होते हैं और एक solid support से attach होते हैं और इनके अंदर holes होते हैं pores होते हैं पूरी body के उपर और ये मिलकर के canal system बनाते हैं जो पूरी body के अंदर water, food, oxygen उसकी supply करते हैं ये जो animals होते हैं ये hard जो outside layer skeleton उसे cover होते हैं इनका जो body design है वो उसमें जदा differentiation नहीं होता division नहीं होते tissues में इनको वो लगाता sponges और manly wave मिलते हैं marine habitats में और कुछ example है इसके duplectelia, psychon और ये सब ठीक है उसके बाद second है silentrata अब silentrata क्या होते हैं देखो these are animals living in water they show more body design differentiation इनकी body design में जदा differentiation होते हैं compare to porifera there is a cavity in the body इनकी body में एक cavity होती है the body is made of two layers of the cell अब इनकी जो body है वो cell की दो layers से बनी होती है one max of cell on the outside of the body एक तो body की चारह तरफ cells वो बनाती है and the other max the inner lining of the body और दूसरी है वो inner lining है वो बनाती है some of these species live in colonies इसकी कुछ species है वो colonies में रहती है coral से जिसे while others have a solitary like span hydra कुछ है वो जिसे अकेले रहते हैं जिसे ये diagram दिखा रहा है आपको hydra jellyfish, sea animal ये अकेले रहते हैं ये common example है ये इसमें डाइग्राम में आप देख सकते हो तो silendrata के animals है वो कैसे होते हैं इनकी जो body design है compared to porphyra differentiation उसमें होता है इनकी body में cavity पाई जाती है और इसके body के उपर जो दो layer होती है इसमें cells की एक तो उपर वाली layer बनाती है दूसरी अंदर वाली lining बनाती है और कुछ species की colonies में रहती है और कुछ जो होते हैं solitary means अकेले रहते हैं जिसे hydra वगर है वो अकेले colonies में corals वगरह है वो रहते हैं तो एनने मिलिया कि अंदर अपने दो class पड़ ली है पहले तो है porifera दूसरा है पहला porifera दूसरा silenprita और अब इसमें थर्ड जो है वो है फ्लैटीयल मिली यह पड़ लेंगे अपन कल आज के लिए इतना ही थेंक्यू